नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबरों के साथ। 14 जुलाई को भूपेश कैबिनेट की एक अहम बैठक होने जा रही है। ये बैठक सीएम आवास में होगी और ये दोपहर 12 बजे की जाएगी। बताया जा रहा है कि कैबिनेट की इस बैठक में मछुआ नीति को मंजूरी दी जा सकती है। साथ ही इस कैबिनेट में ट्रांसफर पॉलिसी पर भी चर्चा हो सकती है। अब आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में भूपेश कैबिनेट की बैठक विधानसभा के मानसून सत्र से होने वाली पहली बैठक होगी और यहाँ पर इस बात की भी चर्चा की जाएगी कि तीन साल से लगे बैन पर पाबंदी हट सकती है। ऐसे में राज्य में कर्मचारियों के लिए उम्मीद की किरण एक बार फिर से जगी है। ऐसे में ट्रांसफर पर बैन खुलने की मांग करने वाले तमाम कर्मचारी संगठनों के लिए ये बैठक काफी अहम मानी जा रही है। आपको बता दें कि विधानसभा का मानसून सत्र 20 जुलाई से शुरू होने वाला है और इससे पहले 14 जुलाई को मुख्यमंत्री निवास पर भूपेश कैबिनेट की ये अहम बैठक होने जा रही है। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan के छतरपुर जिले के खजुराहो प्रवास के दौरान ठंडी चाय मुहैया कराने पर एक अफसर को यह महंगा पड़ गया। उसी कारण आपको बता दें कि इस अफसर को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया गया और कांग्रेस ने इस पर अब चुटकी ली है। वहीं आपको बता दें कि अनुविभागीय अधिकारी मुख्यमंत्री को ठंडी चाय दिए जाने की बात से इनकार कर रहे हैं। मामला 11 जुलाई का है, जब मुख्यमंत्री खजुराहो हवाई अड्डे पर ट्रांजिट विजिट के लिए कुछ ही देर के लिए गए थे और इसी बीच राजनगर के अनुविभागीय दंडाधिकारी द्वारा कनिष्ठ आपूर्ति अधिकारी राकेश कन्हुआ को जारी किए गए कारण बताओ नोटिस में कहा गया है कि मुख्यमंत्री चौहान 11 जुलाई को खजुराहो एयरपोर्ट पर ट्रांजिट विजिट पर थे। इस दौरान उन्हें नाश्ता और चाय उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी आप पर थी, जिसमें चाय का जो स्तर है वो ठीक नहीं था और ठंडी थी। इससे जिला प्रशासन के सामने अशोभनीय स्थिति निर्मित हुई है और प्रोटोकॉल के अनुपालन पर प्रश्न चिन्ह लगा है। और देश के राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदान 18 जुलाई को होगा, जहां बीजेपी ने गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा को राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रभारी बनाया गया है। तो वहीं चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग को सह प्रभारी बनाया गया, जबकि एनडीए की तरफ से द्रौपदी मुर्मू प्रत्याशी हैं। तो वहीं विपक्ष की तरफ से यशवंत सिन्हा उम्मीदवार हैं और बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही अपने प्रत्याशियों के समर्थन में वोट जुटाने के लिए कोशिश में लगे हैं और दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। इसी संबंध में द्रौपदी मुर्मू 15 जुलाई को मध्य प्रदेश भी आ रही हैं और मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan और प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा उनका स्वागत करेंगे। इस बीच मुर्मू बीजेपी विधायक दल की एक बैठक में भाग भी लेंगी और गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा संसदीय कार्य मंत्री भी हैं। उन्होंने विपक्ष के विधायकों से अपील करते हुए कहा है कि देश में पहली बार जनजाति समुदाय से आने वाली बहन द्रौपदी मुर्मू पद की उम्मीदवार हैं। ऐसे में अपनी अंतरात्मा की आवाज से मतदान करें।
श्रद्धेय द्रौपदी मुर्मू जी जनजाति वर्ग से आती हैं और मैं तो सभी विधायकों के जो हमारे विधायक हैं विधानसभा में, उनसे आग्रह करूंगा कि अंतरात्मा की आवाज पर मतदान करें। महामहिम राष्ट्रपति जैसे पद पर पहली बार जनजाति वर्ग की हमारी बहन जा रही है, तो इसके लिए सबको अपनी अंतरात्मा पे आवाज पर मतदान उन्हें करना चाहिए। श्रद्धेय द्रौपदी मुर्मू।